हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप घर के वेस्ट सामान से अपने प्लांट्स के लिए Moss Stick कैसे बना सकते हैं। तो इस वीडियो में पहले मैं आपको बताऊंगी कि Moss Stick बनाने के लिए मैं क्या चीज़ें ले रही हूँ और साथ-साथ ये भी बताऊंगी कि अगर आपके पास जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो चीज़ें नहीं हैं तो उसके बजाय आप और क्या-क्या यूज़ कर सकते हैं। फिर बताऊंगी कि Moss Stick कैसे बनानी है। उसके बाद मैं आपको Moss Stick पर प्लांट को चढ़ाने का और उसे पानी देने का सही तरीका बताऊंगी। तो वीडियो एंड तक देखिएगा और अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगे तो प्लीज़ चैनल को SCRIBE करके नोटिफिकेशन बेल प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आप और भी ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस देख सकें। तो वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं सामान की जो हम Moss Stick बनाने के लिए यूज़ करेंगे। तो ये है एयर कूलर का यूज्ड पैड जिसे हम वेस्ट समझकर फेंक देते हैं, क्योंकि हम हर साल कूलर में नए पैड्स लगाते हैं और पुरानों को फेंक देते हैं। तो आज हम इससे ही Moss Stick बनाएंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप कोकोनट के छिलके भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये आपको थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिएंगे। इसके अलावा हमें चाहिए सीज़र्स, मजबूत धागा या रस्सी, ऐसा नेट। ये वही नेट है जो हमें सुपरमार्केट्स में सब्जियों के लिए मिलता है। अगर आपके पास ऐसा नेट नहीं है तो आप कोई नेट का कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं और अगर वो भी नहीं है तो आप जूट वाली बोरी को भी काट कर यूज़ कर सकते हैं। और हमें चाहिए होगा ऐसा कोई भी पाइप या डंडा। मेरा वाइपर टूट गया था तो ये उस वाइपर का पाइप है जो मैं Moss Stick बनाने में यूज़ करूँगी। अब हम Moss Stick बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले इस कूलर पैड को मैं लंबाई में सेंटर से काट लूँगी। अब पाइप को ऐसे इस कटे हुए पार्ट के बीच में रखकर पैड को इस पर रैप करना है। इसके लिए पहले आप स्टार्टिंग में ऐसे थ्रेड से अच्छे से टाइट गांठ लगा लें और फिर थ्रेड को ऐसे लपेटते रहें। अगर आप कोकोनट फाइबर यूज़ करेंगे तो फाइबर्स को नेट पर या जूट की बोरी जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उस पर फैलाकर फिर उसमें पाइप रखकर उसे रोप से या थ्रेड की हेल्प से रैप करना होगा।
ये देखिए, कूलर पैड को मैंने इस पर अच्छे से रैप कर दिया है। अब हम इस पर नेट रैप कर, करेंगे। ये देखिए ऐसे, और बस अब ये Moss Stick रेडी है। ये देखिए, इसे मैंने अपने Money Plant के पॉट में लगा दिया है। अब मैं आपको बताती हूँ कि इस पर प्लांट को कैसे चढ़ाना है। ये देखिए, ये मैंने इस पर Money Plant चढ़ा दिया है। आपको प्लांट Moss Stick पर रैप इस तरह करना है कि जो इसकी रूट्स हैं वो Moss Stick की तरफ हों, ताकि रूट्स जब लंबी हों तो Moss Stick में जा सके और अच्छे से Moss Stick पर ग्रिप बना सके। और प्लांट रैप करने के बाद उसके एंड को ऐसे थ्रेड से या रोप से बांध दें। स्टार्टिंग में ये बांधना ज़रूरी है, नहीं तो ये प्लांट नीचे गिर जाएगा। अब बात करते हैं कि इस, इसे पानी कैसे देना है। तो जब भी आप इस प्लांट को पानी दें तो Moss Stick को भी अच्छे से पानी से गीला करें। Moss Stick को पानी आप ऐसे स्प्रे बॉटल से बहुत ईज़िली दे सकते हैं। और अगर आपके पास स्प्रे बॉटल नहीं है तो आप ऐसे किसी भी कंटेनर से भी पानी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा तो Please like करें, शेयर करें और मेरे channel को SCRIBE करें। Thank you and happy gardening.